शबी शिक्षक साथ्यों को नमस्कार आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से स्वागात हैं साथ्यों आज की वीडियो कक्साच हैं विशे गनित की सिक्षन योजना से संबन्दित हैं जिसका प्रकरण है कोटी पूरक कोन और संपूरक कोन साथियों आप सभी जानते हैं कि इस बार हमें सिक्षन का रिया पार्ट योजना की जगा सिक्षन योजना के अनुसार करना हुआ इसी क्रम में मैं आपके सामने समय समय पर अलग-अलग सिक्षन योजना लेकर आता रहता हूँ साथियों अगर आपको इस सिक्षन योजना में कोई कमी नजराती हो तो आप इसे परिवर्थन कर सकते हैं तता मुझे कमेंट बोक्स में भी बता सकते हैं आपके सुझाव आमंद प्रित है साथियों मैं आपको बताना चाहूंगा कि मैं बेसिक शिक्षाव भाग से सम्मंदित वीडियों बनाता हूँ जिनको मैं अपने यूट्यूब चैनल पर तो अपलोड करता ही हूँ साथ ही इन बनाए गई वीडियों के लिंक मैं अपने वार्टसप ग्रूप में भी शेयर करता हूँ अगर आप इस वार्टसप ग्रूप में जुड़ना चाहें तो आप आपको इस वार्टसप ग्रूप का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बोक्स में मिल जाएगा आप वहां से लिंक को ओपन करके वार्टसप ग्रूप में शामिल हो सकते हैं साथ ही अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज आप मेरा चैनल भी अवश्य सब्सक्राइब करें चलिए सुरू करते हैं आज की वीडियो और देखते हैं कखसा 6 विशय गनित की सिक्षन योजना सबसे पहले टेवल बनाएंगे उपर एक जिसमें दिनांग, कक्षा, विशय, परकरण और समय होगा कक्षा 6 विशय गनित परकरण है कोटी पुरक कोन, समपुरक कोन समय 40 मिनट सबसे पहले आता है लर्निंग आउटकम बच्चे कोटी पुरक कोन और समपुरक कोन के विशय में जानते हैं नंबर दो सीखने सिखाने की सामगरी, पाठ्थ्या पुस्तक, ब्लैक बोर्ड और चोग सीखने सिखाने की परकिरिया इसमें चार कोलम बनाए जाते हैं कोन, रैखिक युगंग और सीखसा भी मुग कोन के विशय में पूछेंगे क्योंकि हमने उनको ये पढ़ा दिया है इसके बाद सिख्षक बलैक बोर्ड पर इस तरह से दो कोन बना देंगे एक 40 अंसका और एक 50 अंसका सिख्षक बच्चों से पूछेंगे कि चितर A में बना हुआ कोन कितने अंसका है तो बच्चे देखकर बता देंगे कि 40 अंसका है फिर पूछेंगे चितर B में बना हुआ कोन कितने अंसका है बच्चे बताएंगे कि 50 अंसका है कि आज हम आपको संपुरक कौन तदा कोटी पुरक कौन के विशे में बढ़ाएंगे इसके बाद दूसरा स्टेप इसमें सब्सक्राइब 25 मिनट और आखलन का तरीका होगा बातचीत, सहबागिता और अवलोगन सिक्सक बलैक बोर्ड पर लिए देंगे कोटी पुरक कौन और इस तरह से एक चितर बोर्ड पर बना देंगे सिक्सक बच्चों को बताएंगे कि उपरोक्त आकरती में दो कौन बने हुए हैं एक कौन 30 अंस का है और एक कौन 60 अंस का है ऐसे कौनों को एक दूसरे के कोटी पुरक कौन कहते हैं यदि दो कौनों का योगवर नबैंस हो तो ऐसे कौनों को एक दूसरे का कोटी पुरक अत्वा पुरक कौन कहते हैं इन्हें अंग्रेजी में कॉम्प्लिमेंटरी एंगल्स भी कहते हैं इसके बाद समपूरख कॉन, इस तरहे से चितर बना लेंगे बोर्ड पर 180 का और एक इस तरहे से, इसके बाद बच्चों से कहेंगे, कि आप बोर्ड पर बनी आकर्तियों को देखिए, जदि दो कोनों का युगफल 180 हो, तो ऐसे कोनों को एक दूसरे का समपूरख कॉन कहते है जैसे असी और सो एकस्वासी तीस और डेड़ सो एकस्वासी इस तरह से बच्चों को इसपश्ट करेंगे कि कोटी पुरकोन और संपुरकोन उखा जो सीर्स होता है वो उभेनिष्ट होना आवशक नहीं है कोटी पूरकोन संपूरकोन ये आसन कोन होना भी आवशक नहीं होता है इसके बाद शिक्षन के अंत में समय दस मिनट अवलोखन और सहयोग होगा आपनन का तरीका सिक्सक बच्चों को दो प्रशन देंगे नमबर एक निमलिखित कोन का कोटी पूरकोन लिखे पच्पन अंस बच्चों को बताएंगे कि इसका आप बताएए कोटी पूरकोन कितने अंसखा होगा दूसरा निमलिखित कोन का संपूरकोन लिखे बच्छों से कहेंगे कि बताओ व सत्तर अन्सखा संपुरा कॉन कितना हुआ इसके बाद ग्रहकार ये सिक्षक अभ्यास में लिखे कुछ प्रशन बच्चों को घर से आने के लिए देंगे भी बच्चों को ये काम घर से करके लाना है इसके बाद सिक्षक की अगामी योजना यहां पर आपकी जो भी अगामी योजना होगी आप उसका वर्णन करेंगे तो साथियो अगर आपको इस सिक्षन योजना अच्छी लगे तो इसे आप अपने अन्यमित्तों को भी अवश्य शेयर करें अगर आप इसमें कुछ परिवर्टन करना चाहें तो कर सकते हैं मिलते हैं आपसे बहुत जल अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार आपका दिन शुबह हूँ